Hello future doctors, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे और उस व्हाइट कोट के लिए जो लड़ाई चल रही है उस लड़ाई में दिन ब दिन आगे बढ़ रहे हैं और खुद को नरिश करते हुए आगे चल रहे हैं। आपकी इसी कोशिश को और मजबूत करने के लिए, आपके आत्मविश्वास को और बढ़ाने के लिए kelvin आप लोगों के साथ आ गया है, आपकी मदद करने के लिए आ गया है। आप लोगों के लिए लेकर के आया है न्यू पैटर्न पर, जो NEET 2021 Exam होने वाला है उसके लिए न्यू पैटर्न पर अब हम लोग टेस्ट सीरीज लेकर के आ गए हैं। इसमें आपको 10 टेस्ट मिलेंगे और ये टेस्ट डेफिनेटली आपके मार्क्स को बढ़ाएंगे और आपकी रैंक को कर देंगे जबरदस्त। कैसे? क्योंकि इन सभी टेस्ट को बनाया है स्पेशलाइज्ड फैकल्टीज ने, जो 15 से 20 साल से डॉक्टर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, सिलेक्शन दिए जा रहे हैं, लगातार दिए जा रहे हैं और ये हमारे बैचेस में भी पढ़ाते हैं। इसी के साथ अब मैं आप लोगों को बता देता हूं आपको इसे ज्वाइन कैसे करना है। ज्वाइन करने के लिए आप लोग हमारी एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आप ये सोच रहे हैं आपके पास आईओएस है या फिर आप लोग वेबसाइट भी यूज करना चाहते हैं तो आप सभी लोग आईओएस वाले और एंड्रॉयड वाले भी सभी लोगों के लिए हमारा है वेबसाइट वर्जन। वेबसाइट वर्जन पर जाकर के आप लोग इजीली टेस्ट दे सकते हैं और अपनी तैयारी को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जा सकते हैं। सो व्हाइट कोट की ये लड़ाई आज ही नहीं अभी से शुरू करनी है। टेस्ट रेडी है, आप लोगों का इंतजार है।
Hello future doctors, I hope आप फिट होंगे, फाइन होंगे और मजेदार भी होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम NEET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। इनको सॉल्व करने के बाद अब आप में कॉन्फिडेंस भी आने लगा होगा और आपको अप्रोच भी पता लग गई होगी कि किस तरीके से हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जैसा कि आज आप हमारे थंबनेल के पीछे लिखा हुआ देख रहे हैं सॉल्यूशन चैप्टर को, तो आज हम इस चैप्टर की जितने भी पिछले पांच सालों में क्वेश्चंस आए हुए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। मिनिमम एक क्वेश्चन तो आता ही आता है हर साल और मैक्सिमम टू टू थ्री क्वेश्चंस भी इस चैप्टर से आते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे सॉल्यूशन के बारे में बता दूं। आपने सब पढ़ा होगा, solute, solvent, concentration terms, colligative property, जहां से क्वेश्चन आता है। और यदि हम देखें इतने पिछले पांच सालों में यहाँ से, तो सिंपल आपके राउल्ट्स लॉ पे क्वेश्चन बहुत आए, negative deviation, positive deviation, ideal solution, non ideal solution, यहां से भी क्वेश्चन आए हुए हैं। तो चलो वक्त आपका जाया ना करते हुए स्टार्ट करते हैं हम आज का सॉल्यूशन चैप्टर, जिसका पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। तो लिखा हुआ है पहला क्वेश्चन जो कि NEET 2020 में पूछा गया था, ठीक है, कब पूछा गया था? NEET 2020 में। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और बहुत ही आसान, मतलब ये समझ लो ये क्वेश्चन क्लास का किया हुआ है। जो बच्चे हमारे यहाँ पढ़ते हैं पेड बैच में उनके क्लास का क्वेश्चन है ये विद नोट्स का। तो लिखा हुआ है the mixture which shows positive deviation from Raoult's law is, ठीक है भाई, राउल्ट्स लॉ के बारे में बोल रहा है। देखो पॉजिटिव डेविएशन बोल रहा है फ्रॉम राउल्ट्स लॉ।
अब आपको पता है, आपने दो तरीके सॉल्यूशन पढ़े होंगे, जहां पे आइडियल सॉल्यूशन पढ़ा होगा, ठीक है। आइडियल सॉल्यूशन किसे बोलते थे? जो फॉलो करता था, फॉलो राउल्ट्स लॉ, ठीक है। और दूसरा बोलता था, दूसरा कौन सा होता? Non ideal solution, non ideal solution. ये क्या करता था? ये do not follow, follow Raoult's law, ठीक है। फिर आपने देखे थे नॉन आइडियल सॉल्यूशन में दो ही तरीके के आपके सॉल्यूशन होते थे, एक होता था सिंपल पॉजिटिव डेविएशन, ठीक है, और एक होता था negative deviation from Raoult's law, है ना, यही पढ़े थे। तो यहाँ पे किसका बारे में पूछ रहा है ये? सिंपल यहाँ पे पॉजिटिव डेविएशन के बारे में पूछ रहा है। देखो यहाँ पे यदि हम बात करें पॉजिटिव डेविएशन में ना तो बी शो करेगा, ना डी करेगा, ना सी करेगा, ठीक है। मतलब ना बेंजीन प्लस टोलुइन होगा, ना एसीटोन प्लस क्लोरोफॉर्म होगा, ना ही क्लोरोइथेन प्लस ब्रोमोइथेन होगा। जो यहाँ पे आंसर है सिंपल वो आपका एथेनॉल प्लस एसीटोन। देखो क्लास का क्वेश्चन है, डायरेक्ट टिक करना है आपको, इतना इसमें दिमाग नहीं लगाना है। देखो सिंपल यदि हम बात करते हैं एथेनॉल की और एसीटोन, तो एथेनॉल आपको पता है क्या शो करेगा, जब ये सॉल्यूशन होगा ये किससे होंगे, इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, ठीक है। अब आप जब आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी सिंपल, आपने उसमें एसीटोन डालोगे तो वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होगी, सिंपल जो कुछ आपके हाइड्रोजन बॉन्डिंग मॉलिक्यूल्स होंगे वो क्या होंगे, ब्रेक होंगे, ठीक है ना। तो ब्रेक होंगे तो वो क्या शो करेंगे, सिंपल आपका पॉजिटिव डेविएशन को शो करेंगे। तो यहाँ पे यदि आप आंसर भी देखेंगे तो सिंपल क्या आएगा, आपका ए ऑप्शन आ जाएगा। लिखा हुआ भी आप देख सकते हैं, mixture of ethanol and acetone and acetone shows positive deviation from Raoult's law. क्या है, पॉजिटिव डेविएशन को शो करते हैं फ्रॉम राउल्ट्स लॉ से। क्लियर बच्चा पार्टी, आई होप आपको क्लियर, क्लियर हो गया होगा। आपको ये पूरा सॉल्यूशन लिखा हुआ जो मैंने बताया वही यहाँ पे लिखा हुआ है, सो डोंट वरी। तो अब हम चलते इसी प्रकार के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये देखा जाए देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन था, ये सब क्लास के क्वेश्चंस हैं, आप क्लास में पढ़ोगे बहुत ध्यान से पढ़े होते तो यहाँ से direct question with formula based. तो देखो यहाँ पे NEET 2020 में पूछा गया था, ध्यान समझना क्या पूछ रहा है क्वेश्चन। लिखा हुआ है द फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन, ठीक है, कांस्टेंट के एफ, के एफ की बात कर रहा हूं, benzene is 5.12 kelvin kilogram per mole, ठीक है भाई, इसने के एफ दे दिया अपने को 5.12, ठीक है, मैं यूनिट नहीं लिख रहा हूं। The freezing point depression of the solution of molality, molality भी दे दी उसने, तो जो मोलैलिटी है है ना। मोलैलिटी कितनी दी गई है, 0.078 मोलल। तो के बोलते हैं तो क्या होता है, मोलल, बिल्कुल सही शब्द निकलता है, ठीक है। अब देखो, अब पूछ रहा है यहाँ पे containing a non electrolyte solute in benzene is, ठीक है भाई। तो क्या पूछ रहा है यहाँ पे, सिंपल आपसे डेल्टा टीबी की वैल्यू पूछ रहा है। तो देखो क्या हो जाएगा, सॉरी डेल्टा टी एफ, यहाँ पे एक्चुअली के एफ है, के एफ और के बी में कभी कभी कंफ्यूजन होता है। तो देखो भाई डेल्टा टी एफ मतलब डेल्टा टी एफ क्या होता है आपका, सिंपल होता है के एफ इंटू एम, एम यहाँ पे क्या होता है, मोलैलिटी। बस आपको क्या करना है, सिंपली मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करोगे आप तो कितना आ जाएगा, delta T F equal to, आपको दिया हुआ के एफ की वैल्यू कितनी है 5.12, ठीक है, 5.12 इंटू 0.078। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, ये, ये आपका अप्रोक्सीमेट आएगा 0.399, मतलब ये आ जाएगा सिंपल अप्रोक्सीमेट 40, कितना 0.40, कितना आएगा 0.40 kelvin के समथिंग आ जाएगा। तो I hope आपको ये बात भी क्लियर हो गई होगी। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो सिंपल आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। बोलना पड़ेगा भाई, हाँ या ना, क्लियर बच्चा पार्टी। अब देखो, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, समझो यहाँ पे, जो कि आपका NEET 2219 में पूछा गया था, मतलब 2019 में सिंपल पूछा गया था। तो समझना यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है for an ideal solution the correct option is. तो देखो हमें करेक्ट ऑप्शन बताना है, ये आपको ऑप्शन दे दिए गए। हमें पता है देखो क्लास का डायरेक्ट क्वेश्चन आइडियल सॉल्यूशन के बारे में पूछ रहा है, तो आपको पता है आइडियल सॉल्यूशन किसे बोलते थे, अभी जस्ट मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था। आइडियल सॉल्यूशन हम उसे बोलते थे जो फॉलो करता था, follow Raoult's law, Raoult's law को फॉलो करता था, ठीक है। अच्छा, फिर आपने सिंपल यहाँ पे देखे थे इंटरेक्शन क्या होते थे, ए बी बी, है ना, तो क्या इक्वल होते थे सिंपल, ठीक है। और यहाँ पे आपने देखा था सिंपल क्या, डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होता था, जीरो होता था। डेल्टा बी मिक्सिंग ये भी क्या होता था, जीरो होता था। ये कब होते थे, at, at constant temperature and pressure पे, ठीक है। ये आपने सिंपल देखा हुआ है। अब यहाँ पे ऑप्शन देख लो, ये ऑप्शन कौन सा है, delta G mixing equal to zero at constant temperature and pressure. नहीं भाई, ये तो वैसे भी जीरो नहीं होता है, delta G mixing at not equal to zero होता है यहाँ पे, यदि आइडियल सॉल्यूशन के लिए देखा जाए तो, ठीक है। और delta S mixing is not equal is equal to zero, इसके लिए भी आपका जब आप आइडियल सॉल्यूशन के लिए निकालोगे, क्योंकि देखो सिंपल आपको मैं बताऊं, डेल्टा जी जो होता है वो क्या होता है, delta H minus T delta S, और यहाँ पे जो होता है delta S is not equal to zero, तो डेल्टा जी भी क्या आता है, is not equal to zero आएगा सिंपल, ऐसे आप समझ सकते हो। तो यहाँ पे ए भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि डेल्टा बी मिक्सिंग जो होता है वो क्या होता है, वॉल्यूम मिक्सचर, वो इक्वल टू जीरो होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, सिंपल आपका डी हो जाएगा, delta H mixing equal to zero at constant temperature and pressure. इतनी बात क्लियर भाई, बोलो हाँ या ना। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कितने आसान क्वेश्चंस हैं। यदि आप सॉल्यूशन को नहीं देखना चाहते तो वीडियो को पॉज करें और खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर दें, और कहीं भी आपको डाउट लगे तब आप वीडियो को स्टार्ट करें। तो चलो भाई अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है simple, the mixture that form maximum boiling azeotrope is. ठीक है भाई, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप बोल रहा है, तो एक बात ध्यान रखना, यहाँ पे मैक्सिमम वॉल्यूम बॉइलिंग एजियोट्रोप की बात कर रहा है, तो आप ये देख लो सबसे ज्यादा निगेटिव डेविएशन कौन शो करेगा। ठीक है, जो जितना ज्यादा निगेटिव डेविएशन शो करेगा वही क्या होगा, उसका मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप होगा, सिंपल। तो क्या है निगेटिव डेविएशन देखना है, और निगेटिव डेविएशन के लिए आप क्या देखोगे, सिंपल है ना, तो आपका डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होना चाहिए, is less than zero. आप देखते हो ना इस तरीके से, लेस देन जीरो निगेटिव होना चाहिए, ठीक है ना। डेल्टा बी मिक्सिंग भी क्या होगा आपका, लेस देन जीरो होगा, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका देख लो, हेप्टेन प्लस ऑक्टेन नहीं भाई ये तो नहीं करेगा, एथेनॉल प्लस वाटर ये भी नहीं होगा, एसीटोन प्लस कार्बन डाइसल्फाइड नहीं भाई, जो आंसर होगा इसका आंसर वो होगा बी, सबसे ज्यादा किसमें होगा, वाटर प्लस नाइट्रिक एसिड में, ठीक है। हीट बहुत ज्यादा निकलेगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी हाईली, इस बात को आप समझते हैं। तो I hope आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। मैं यहाँ पे देखो सॉल्यूशन भी लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, maximum boiling azeotrope are formed by those solution which show negative deviation. हमने बताया था जो जितना ज्यादा नेगेटिव डेविएशन शो करेगा उतनी वो क्या होगा, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप को फॉर्म करेगा, ठीक है ना। अच्छा, from Raoult's law, Raoult's law से H2O and HNO3 mixture shows negative deviation. जो H2O है और HNO3 है वो क्या शो करेगा, वो आपका नेगेटिव डेविएशन शो करेगा, इसीलिए इसका ये आंसर हो जाएगा। तो देखो जितने भी आपने, I hope मुझे नहीं पता आपने कहीं भी पढ़े हो, आप सिंपल नोट्स, जो नोट्स आपके हैं उनको अच्छे से पढ़ो, डायरेक्ट क्वेश्चन वहीं से आते हैं। आपको ये एग्जाम्पल याद होना चाहिए। देख लो आप कितने ज्यादा क्वेश्चन आए हैं इस पे, इस वाले कॉन्सेप्ट पे सबसे ज्यादा question ideal non ideal solution पे सबसे ज्यादा, इस बात को ध्यान रखना। तो अब हम चलते इसी प्रकार के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोला समझना, लिखा हुआ है जो कि NEET 2017 में पूछा गया था। क्या बोल रहा है यहाँ पे देखो, Which of the following is dependent on temperature. भाई देखो डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर की बात कर रहा है, इसकी बात कर रहा है, है ना, डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर की बात कर रहा है। क्लास का क्वेश्चन है डायरेक्ट, यदि याद हो। यदि हम बात करें यहाँ पे सिंपल, तो ऑप्शन दिए गए मोलरिटी, बिल्कुल सही बात है। देखो आपको सिंपल ये देखना वॉल्यूम किसमें है, वॉल्यूम जिसमें होगा, क्योंकि वॉल्यूम क्या होता है आपका, डिपेंड होता है, डिपेंड अपॉन टेम्परेचर। बोलो भाई हाँ या ना, क्लियर? ये बात क्लियर हुई बच्चा पार्टी आपको? तो इस बात को तो सिंपल आपको समझ में आ गया। तो अब देख लेते हैं मोलरिटी, बिल्कुल देखो मोलरिटी क्या होती है। यदि मोलरिटी आप लिखते हो, है ना, मोलरिटी लिखते हो तो क्या होता है, number of moles of solute, moles of solute divide by volume of solution in litre, यही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, सिंपल ए हो जाएगा। अभी अभी तो मैंने ए लगा दिया, अब देखते बी, मोल फ्रैक्शन नहीं भाई, मोल फ्रैक्शन में क्या होते हैं, ये तो डिपेंड नहीं करता है। आप देखो नंबर ऑफ मोल्स होते हैं, ये यूनिट लेस होते हैं, ये सिंपली क्या होते थे, ये सिंपली रेशियो बताते थे, क्या बताते थे, रेशियो, ठीक है। यहाँ भी देखो मोलैलिटी, मोलैलिटी में क्या होता है, ये भी डिपेंड नहीं करी क्योंकि यहाँ पे मास आता है, क्या मास ऑफ सॉल्वेंट, तो भाई यहाँ भी बात नहीं होगा। वेट परसेंटेज ये भी नहीं करेगा भाई, यहाँ भी मास की बात हो रही है। तो I hope यहाँ पे जो आंसर होगा आपका वो सिंपली ए वाला होगा। क्या होगा, ए वाला। क्लियर बच्चा पार्टी? तो ये कितना आसान क्वेश्चन था, डायरेक्ट क्वेश्चन है, क्लास के डायरेक्ट क्वेश्चन आए हैं भाई, डायरेक्ट। मैं कितनी बार बोल रहा हूँ, यही चीज बार बार रिपीट कर रहा हूँ, तो ध्यान से समझो यहाँ पे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगले क्वेश्चन की बात की जाए जो कि NEET 2017 में पूछा गया था, ध्यान समझना क्या बोल रहा है यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, if molality of the dilute solution, आपको मोलैलिटी दे दी गई है ऑफ डाइल्यूट सॉल्यूशन की डबल, तो मोलैलिटी क्या दी गई है, डबल, ठीक है। The value of molar depression constant K F will be, वो के एफ की वैल्यू पूछ रहा है। देखो सिंपल सी यदि हम बात करें, के एफ क्या है आपका, कांस्टेंट है, इसको तो मतलब ही नहीं है ना। देखो कांस्टेंट है, यदि आपने देखा होगा तो डेल्टा टी एफ होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलैलिटी, है ना। तो यहाँ पे जब आप प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाते हो तो क्या होता है, delta T F equal to proportionality का साइन हटाओगे तो क्या आएगा, के एफ इंटू एम आएगा।
यही आएगा, है ना। और जो के एफ होता है ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है, तो उस पर तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा ना, इस पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, चाहे आप मोललिटी को क्या कर दो, डबल कर दो, ट्रिपल कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि कांस्टेंट है वो, तो हर वाटर के लिए कांस्टेंट, सबके लिए कांस्टेंट रहेगा, ठीक है ना। हर की लेकिन वैल्यू अलग अलग होंगी, लेकिन वो कांस्टेंट रहेगी। के एफ की वैल्यू क्या रहेगी, कांस्टेंट ही रहेगी। तो यहाँ पे जो आएगा आंसर वो क्या आएगा, सिंपल आपका सी, अनचेंज, कोई चेंज नहीं होगा। लोग बाग इसको ध्यान नहीं देते, हाफ ट्रिपल डबल दिमाग लगाएंगे, नहीं भाई दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। ये बात क्लियर बच्चा पार्टी? तो I hope आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो देखो समझो, लिखा हुआ है जो कि देखो नीट सेकेंड 2016 में पूछा गया था। ध्यान समझना क्या बोल रहा है यहाँ पे, यहाँ पे बोल रहा है ये क्वेश्चन लिखा हुआ है which one of the following is incorrect for ideal solution. क्या बोल रहा है, ये इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है फॉर आइडियल सॉल्यूशन के लिए। तो ध्यान से समझना, लिखा हुआ है आइडियल सॉल्यूशन की बात कर रहा है, इनकरेक्ट। तो देखो मैं सारी बातें लिख दे रहा हूं, यदि आपको पता हो तो डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होता था, बोलो, इक्वल टू जीरो। और आपने पढ़ा था सिंपल, अभी मैं जस्ट फिर से मैं वही बात रिपीट कर रहा हूं, देखो फिर से बार बार वही बात रिपीट कर रहा हूं। जो आइडियल सॉल्यूशन होते थे ये फॉलो करते थे, फॉलो राउल्स लॉ। कितनी आसान क्वेश्चन आ रहे हैं भाई, मैं तो खुद ही कंफ्यूज हूं <laughs> सोच सोच के, इतने आसान क्वेश्चन। मतलब बच्चा लोग समझता है कि भाई बहुत टफ है और बिलीव नहीं करता। जब हम क्लास में बोलते हैं बच्चों से कि यार बच्चों एनसीईआरटी को पढ़ लो अच्छे से, इतनी कैलकुलेशन नहीं आती है, इतना सब कुछ नहीं आता है, लेकिन बात ही नहीं मानेगा वो। वो ये सोचता है नहीं यार हम तो लेवल का पढ़ेंगे, books different different books solve करने लगेगा। जैसे मैं बात करूं छोटी सी, ऑर्गेनिक में एम एस चौहान, इनऑर्गेनिक में बी के जायसवाल, है ना भाई। हम ये नहीं कहते मत करो, करो, सब कुछ करो, मना नहीं कर रहा मैं कुछ भी करने को, लेकिन क्या इतना लेवल आता है? यदि हम उसी लेवल पर फोकस करेंगे तो ज्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे, क्योंकि हमारा टाइम बचेगा ना। हम मान लो वहां पे, क्योंकि हमें पता है एम एस चौहान, बी के जायसवाल या नरेंद्र अवस्थी, आप जब करते नरेंद्र अवस्थी फिर भी सॉल्व हो जाती है आप लोगों से फिजिकल की। जब आप ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक की बुक सॉल्व करने जाते हो तो एवरी, मतलब ये मान लो हर दूसरा क्वेश्चन आपका क्या होता है, डाउट होता है, फिर बच्चा वहां टेंशन में आ जाता है, अरे यार समझ ही नहीं आ रहा है। तो भाई टेंशन नहीं लेना है, तो लेवल का पढ़ो और इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ो बस, ये नहीं कि कुछ भी पढ़ते जा रहे हो यार। इसी को बोलते हैं हम स्मार्ट स्टडी, समझो। अब मैं पीवाईक्यू में इतने सॉल्व किया हूं तो तुम्हें I think अब पता लग गया होगा कि किस तरीके से पढ़ना चाहिए, ठीक है। इलेवेंथ का आपने देखा, ये ट्वेल्थ का देख लो, है ना। अब देखो तो फॉलो राउल्स लॉ को फॉलो कर रहा है। अब हमने एक बात और देखी थी, यहां पे यदि डेल्टा एच मिक्सिंग जीरो था तो डेल्टा बी मिक्सिंग भी क्या था, बोलो जीरो। मैंने अभी जस्ट इससे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है, यदि आप देखो तो, ठीक है। यहां पे डेल्टा यू, यू मिक्सिंग भी क्या होता है, ये भी आपका जीरो होता है।
सिंपल, ठीक है। और यहाँ पे जो डेल्टा पी आ रहा है, P observe minus P calculated by Raoult's law, बिल्कुल सही लिखा हुआ, ये भी सही है, चेंज इन प्रेशर, ठीक है ना। अब देखो, अब हम बात करें डेल्टा जी मिक्सिंग की, मतलब ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। अब हमें क्या पूछ रहा है, डेल्टा जी मिक्सिंग। तो देखो अभी हमने जस्ट इसको सॉल्व किया था, डेल्टा जी मिक्सिंग क्या होती थी, delta H minus T delta S, यही है, है ना। आपको मैंने बताया था डेल्टा एस क्या होता है, is not equal to zero. जब delta change in entropy, entropy क्या होती है, मेजरमेंट ऑफ रैंडमनेस, मी जितनी ज्यादा इरेगुलरिटी उतनी ज्यादा एंट्रोपी। सिंपल शब्दों में मैं समझाने के लिए बस बात कर रहा हूं। तो delta S is not equal to zero, जब delta S is not equal to zero है तो एक बात बताओ, डेल्टा जी मिक्सिंग क्या होगा, ये भी नॉट इक्वल टू जीरो होगा आइडियल के लिए, ठीक है। तो यहां पे आंसर क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा था तो सिंपल डी ऑप्शन हो गया। क्या हो गया, डी ऑप्शन। भाई मैं अलग कलर के पेन से कलर टिक कर दे रहा हूं, नहीं तो बच्चे सोचेंगे अरे सर समझ ही नहीं आया, ये तो आपने सब सेम ही कर दिया। डी ऑप्शन है भाई, रेड वाला, ठीक है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा था तो ये आंसर लगा दिया। तो I hope आपको ये बात भी क्लियर हो गई होगी। देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी सॉल्यूशन भी आप देख सकते हो, लिखा हुआ है सब कुछ, delta H mixing equal to zero, delta B mixing is equal to zero, delta U mixing zero, P A X A P equal to X B तो इक्वल कर दिया इसको सिंपल, ठीक है। Delta G mixing delta H minus T delta H, delta S क्या था, mixing is not equal to zero, इसलिए डेल्टा जी मिक्सिंग भी क्या आएगा, is not equal to zero. Simple, इस तरीके से आपको कोई फंडा नहीं लगा, सिंपल लॉजिक है, सिंपल लॉजिक। बोलो भाई क्लियर, पक्का कॉन्फिडेंस आ रहा है, मजा आ रहा है ना? चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि नीट फर्स्ट 2016 में पूछा गया था। तो क्वेश्चन बोल रहा है simple, which one, which of the following statement about the composition of the vapour over an ideal one ratio one molar mixture, ये दिया हुआ है ऑफ बेंजीन एंड टॉल्वीन, ठीक है भाई, is correct, हम is correct बोल पूछ रहा है करेक्ट है या नहीं, ठीक है। Assume that the temperature is constant, temperature क्या है, कांस्टेंट है, कितना, 25 डिग्री सेल्सियस पे बात कर रहा है। अब देखो वेपर प्रेशर दे दिया गया है डाटा का, कितना, बेंजीन का दे दिया 12.8 किलो पास्कल, ठीक है ना, टॉलिन का दे दिया 3.85 किलो पास्कल, ठीक है, इतना आपको दे दिया गया है। चलो भाई सॉल्व कर लेते हैं अपन, बहुत आसान है, लॉलीपॉप क्वेश्चन है। यदि यहाँ पे देखा जाए तो देखो आप यदि यहाँ पे हम प्रेशर निकालते हैं तो प्रेशर क्या होता है, P इक्वल टू होता है P नॉट, ठीक है, ऐसे लिख लो simple, mole fraction of benzene into P naught, यही है, ठीक है। अच्छा, यहाँ भी क्या है आपका सिंपल कोई वेपर प्रेशर दिया हुआ है, ठीक है ना। तो देखो ये आपका यदि हम प्रेशर निकालें किसका, ये तो हमने किसकी बात कर ली, बेंजीन की। अब हम टॉलिन की बात कर लेते हैं। टॉलिन की बात करें तो क्या आएगा, एक्स टॉलिन, और यहाँ भी क्या हो जाएगा, पी नॉट। अब देखो यहाँ पे एक बात बताना, ये आपका पी नॉट क्या है, ये आपका बेंजीन का है, ये आपका टॉलिन का दिया हुआ है प्रेशर, वेपर प्रेशर की बात करें वो दिया हुआ है आपको। अब एक बात बताना आप मुझे सिंपल शब्दों में यहाँ पे कि 25 डिग्री सेल्सियस पे पूछ रहा है, कांस्टेंट है, ठीक है भाई। अब आपको यदि वन रेशियो वन मिक्सचर दिया हुआ है, ठीक है, क्या दिया हुआ है, वन रेशियो वन मिक्सचर दिया हुआ है, किसका, वन रेशियो वन मिक्सचर दिया हुआ है, बेंजीन एंड टॉलिन। तो एक बात बताओ, मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन कितने आएंगे बोलो, मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन आएगा आपका सिंपल one upon two, one plus one कर दिया। आप इसी तरीके से मोल फ्रैक्शन ऑफ जब आप किसको निकालोगे बोलो, टॉलिन निकालोगे तो वो भी क्या आएगा, वो भी आपका सिंपल वन बाई टू आएगा। इसी तरीके से वन बाई टू ये भी हो गया, वन बाई टू ये भी हो गया। अब एक बात बताओ, ये हमने सिंपली कर दिया, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, प्रेशर, ठीक है। तो देखो भाई हम प्रेशर की बात कर लेते हैं सिंपल। अब देखो क्या हो रहा है, यदि अब हम पार्शियल प्रेशर की बात करें तो देखो कितना आएगा। यदि हम सिंपल पी ऑफ बेंजीन लिखते हैं यहाँ पे, है ना, तो बेंजीन कितना आएगा, ये आएगा वन बाई टू। अच्छा, वेपर प्रेशर कितना दिया हुआ है, यदि आप ये सिंपल पी नॉट की वैल्यू रखें तो कितना दिया हुआ है, 12.8, ठीक है ना, 12.8। अब देखो तो हमने इसको कैंसिल आउट किया, टू सिक्स जा ट्वेल्व और ये कितना हो गया, टू फोर जा एट, तो कितना आ गया, ये आ गया आपका सिंपल 6.4 किलो पास्कल, ठीक है। अच्छा अब देखो, अब हम पार्शियल प्रेशर ऑफ किसकी बात कर रहे हैं, सिंपल हम निकाल रहे हैं पार्शियल प्रेशर ऑफ टॉलिन। तो टॉलिन के लिए क्या करेंगे आप, देखो मोल फ्रैक्शन रखा, मोल फ्रैक्शन कितने हैं, one by two into vapour pressure कितना है, सिंपल आपको 3.85 दिया हुआ है, तो इसको हम कैंसिल आउट करते हैं तो कितना आएगा, ये आएगा सिंपल वन टू वन जा टू, ठीक है, तो वन बचा two point one point nine two five आ गया सिंपल आपका, कितना आया one point two one point nine two five kilo pascal, ये आ गया, ठीक है। तो हमें पार्शियल प्रेशर बेंजीन का भी आ गया और टॉलिन का भी आ गया, ये हमने निकाल लिया। अब देखो यदि देखा जाए तो जो प्रेशर आ रहा है वो किसका ज्यादा है, बेंजीन का ज्यादा है, है ना। तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पे the vapour will contain equal amount of benzene and toluene, नहीं भाई, तो ज्यादा वेपर कौन करेगा, यदि हम इन दोनों में बात करें तो बेंजीन क्या करेगा, ज्यादा परसेंटेज ऑफ वेपर रखेगा टॉलुइन के कंपैरिजन पे। तो देखो तो ये तो नहीं होगा। बी लिखा not enough information is given, Make a prediction, information तो सही है। अब सी ऑप्शन है the vapour will contain a higher percentage of benzene, बिल्कुल सही बात है। कौन वेपर ज्यादा कंटेन करेगा, हायर परसेंटेज ऑफ बेंजीन, ठीक है ना। The vapour will contain higher percentage of toluene, नहीं भाई ये भी नहीं करेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल आपका सी हो जाएगा। तो I hope आपको इस तरीके क्वेश्चन करना आ गए होंगे और समझ में भी आ गया होगा। सिंपल मोलर मिक्सचर दिया हुआ है, आप पार्शियल प्रेशर निकालो और वो क्या होता है, mole fraction into P naught, simple, ठीक है। वेपर प्रेशर मल्टीप्लाई किया हमने, देख लिया। तो I hope आपको ये बात भी क्लियर हो गई होगी। तो सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, लिखा हुआ भी है। मैं लास्ट में तो मैंने सारा निकाल ही दिया। Thus the vapour pressure will contain a higher percentage of benzene as the partial vapour pressure of benzene is higher as compare to the toluene, ठीक है ना। तो टोलुइन से ज्यादा किसका था पार्शियल प्रेशर, सिंपल आपका बेंजीन का था, इसीलिए उसकी वेपर्स क्या होंगी, ज्यादा होंगी। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या पूछ रहा है, जो कि नीट फर्स्ट 2016 में पूछा गया था, ध्यान से समझना। क्या बोल रहा है देखो, at 100 degree Celsius the vapour pressure of a solution of 6.5 gram of a solute in 100 gram water is 732 mm, ठीक है, ये प्रेशर दे दिया गया आपको। If Kb equal to 0.52 the boiling point of this solution will be. आपसे क्या पूछ रहा है यहाँ पे, बॉइलिंग पॉइंट पूछ रहा है इस सॉल्यूशन का। तो देखो यहाँ पे यदि हम बात करें तो आपको यदि हम PS की बात की जाए, PS कितना दिया गया 732, ठीक है, तो P not कितना होगा एक्चुअल, ठीक है ना, तो वो कितना होगा, P not की वैल्यू 760 होगी। एक्चुअल जो प्रेशर होगा, जो सॉल्वेंट है वो कितना होगा 760, ठीक है ना। अच्छा अब देखो, अब यहाँ पे हो गया सिंपल। अब लिखा हुआ है क्या, नेक्स्ट बात, अब हमें क्या निकालना है, अब आपको पता है जो आपका फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, P naught minus P S divide by P naught, ये आपने पढ़ा होगा, कौन सा बोलो, relative lowering in vapour pressure P naught, ये क्या हो जाएगा N two upon N one. तो देखो सिंपल, ये हमें एन टू की वैल्यू निकालनी है, क्या निकालनी, एन टू की वैल्यू, ठीक है। तो देखो एन वन क्या है, एन वन आपको सिंपल हंड्रेड ग्राम दिया गया है वाटर। यदि हम एन वन की बात कर दी, मोल्स की बात करेंगे तो कितना आएगा, यदि मोल्स ऑफ वाटर लिखेंगे एन वन तो कितना आएगा, वो आएगा सिंपल आपका, इसी को हम एन वन बोलना है, एन वन इक्वल टू ये आ जाएगा हंड्रेड ग्राम है, डिवाइड बाई एटीन से डिवाइड कर दो, सिंपल, ठीक है। तो अब हम वैल्यू रखते हैं, देखो डायरेक्ट फॉर्मूला पे वैल्यू रखनी है, तो हम देख लेते हैं यहाँ पे simple P naught minus P S मतलब कितना हो गया seven sixty minus seven thirty two divide by seven sixty equal to N two divide by क्या हो गया हंड्रेड ऊपर एट्टीन कर देता हूँ, ठीक है, इंटू एट्टीन इस तरीके से। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो देखो सॉल्व करने के लिए अब आप क्या करोगे, आप सिंपल यहाँ पे, अब यहाँ पे अब आप कर दोगे seven sixty minus seven thirty two, कितना बचेगा ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट ये बचा और डिवाइड बाई ये कितना है seven sixty into eighteen, sorry into कितना हो गया ट्वेंटी एट इंटू यहाँ पे एट्टीन आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया हमने, ठीक है। ऊपर कितना आ गया हंड्रेड, किसकी वैल्यू आ जाएगी एन टू की वैल्यू आ जाएगी। तो देखो अब आप जब सॉल्व करोगे कितना आएगा, ये नाइन टाइम्स आएगा, ये कितना जाएगा फोर्टीन, ठीक है। और सॉल्व करना है तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो कितना बचेगा, यहाँ पे ऊपर बचेगा फोर्टीन हंड्रेड डिवाइड बाई ये कितना बचेगा, ये आएगा आपका जीरो नाइन सिक्स जा आपका आएगा नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा fifty four, carry I five, nine seven जा नाइन सेवन जा आ जाएगा आपका सिक्सटी थ्री और फाइव कितना हो गया सिक्सटी थ्री और फाइव सिक्सटी नाइन। तो देखो यहाँ पे क्या आ गया इक्वल टू एन टू, जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो एन टू इक्वल टू निकल के आ जाएगा सिंपल आपका जीरो पॉइंट टू जीरो टू के समथिंग आएगा, ठीक है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ये आ जाएगी। I hope आपको क्लियर हो रहा होगा, या जीरो पॉइंट टू जीरो भी लिख सकते हो। अब आपको क्या करना है यहाँ पे, अब आपको ये दे दिया गया जैसे ही मोल्स निकाल लिया एन टू के, तो अब आपको पता है डेल्टा टी बी क्या होता है, delta T B equal to क्या होगा, delta K B equal to K B into M, ठीक है। और के बी की वैल्यू आपके पास है कितनी है, देखो आपको बॉइलिंग पॉइंट बताना है और आपको पता है डेल्टा टी बी की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, T B minus T B naught. अब देखो यहाँ पे ध्यान समझना, और टीबी नॉट आपको पता कितना है, एक्चुअल सॉल्वेंट का जो वेपर प्रेशर होता है, जो सॉरी एक्चुअल सॉल्वेंट का जो वाटर है उसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, हंड्रेड होता है ना, तो हंड्रेड होगा। टीबी नॉट तो आपको सिंपल दिया हुआ अभी एट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ठीक है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे क्योंकि अभी अपने को जरूरत पड़ेगी इसकी। डायरेक्ट फॉर्मूला है, डायरेक्ट फॉर्मूला कुछ नहीं है, है ना, फॉर्मूला लगाओ आंसर पाओ। तो डेल्टा टीबी ये आ गया। अब देखो केबी कितना है, केबी आपको जीरो पॉइंट फाइव टू दिया हुआ है। अच्छा अब मोलैलिटी निकालनी है, तो मोलैलिटी के लिए क्या करना है आपको, सिंपल मोल्स रखने हैं। तो मोल्स कितने हैं, जीरो पॉइंट फाइव टू मोल्स और आ गए जीरो पॉइंट टू जीरो टू, कितना आ गया जीरो पॉइंट टू जीरो टू, ठीक है। डिवाइड बाई कितना हो जाएगा आपका mass of solvent hundred gram into thousand से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो तो देखो यहाँ पे जब आप इसको सॉल्व करें टेन टाइम्स जाएगा, आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे पूरा ओवरऑल, तो डेल्टा टीबी की वैल्यू कितनी आएगी, ये आ जाएगी आपकी वन पॉइंट जीरो सिक्स के समथिंग, कितनी आ जाएगी वन पॉइंट जीरो सिक्स, सिंपल। अब देखो अब ये वन पॉइंट जीरो सिक्स आ गया, अब यहाँ पे सिंपल अब आप क्या करोगे देखो तो, तो डेल्टा टीबी की वैल्यू क्या होती है, टीबी माइनस टीबी नॉट, ये कितना हो गया, ये हो गया आएगा आपका simple delta TB, TB minus TB naught, तो मतलब TB naught equal to 1.06। तो देखो यहाँ पे टीबी की वैल्यू निकालनी, बॉइलिंग पॉइंट निकालना ना, boiling point of this solution, हमें किसके बारे में बता रहा है, boiling point of, boiling point of solution की पूछ रहा है। तो देखो सॉल्यूशन के बारे में पूछा तो टीबी की वैल्यू निकालनी है, तो 1.06 टीबी, टीबी नॉट की वैल्यू 100, तो कितना हो गया, तो टीबी आ गया आपका सिंपली हंड्रेड, सॉरी one zero one, one zero one point zero six, मतलब कितना आ गया आप देख लो इसको 101, ठीक है। तो देख लो भाई 101 डिग्री सेल्सियस कहाँ है, तो सिंपल आपका 101 डिग्री सेल्सियस सी ऑप्शन हो गया। क्या हो गया, सी ऑप्शन। तो देखो सिंपल आपने relative lowering in vapour pressure से एन टू के निकाले, मोल, मोल्स निकाले, फिर आपने सिंपल क्या कर दिया, आपने सिंपल उसकी molality delta T B equal to K B into M किया, तो आपको टी बी क्या होता है, K T B minus T B naught, और बस आपने आंसर लगाया, फॉर्मूला पा लिया, ठीक है। बोलिए भाई, सॉरी फॉर्मूला लगाया, आंसर पा लिया, उल्टा बोलिए, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर अच्छे से हो गया होगा। बड़ा मजेदार क्वेश्चन था, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, बस थोड़ी सी कैलकुलेशन थी और ज्यादा इतनी टिपिकल आपको कैलकुलेशन नहीं दी है, लॉलीपॉप टेली वो है सिंपल लॉलीपॉप आपको कैलकुलेशन दी गई है, ठीक है। चलो अब हम चलते इसी प्रकार के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, जो कि पूछा गया था नीट सेकेंड 2016 में। तो ध्यान समझना क्या बोल रहा है, the want of factor I, ठीक है, for a dilute aqueous solution of the strong electrolyte barium hydroxide is. देखो भाई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की बात कर रहा है, और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट आपके क्या होते हैं, 100% डिसोसिएट होते हैं। क्या होते हैं, 100% डिसोसिएशन होता है, ठीक है ना। जब 100% डिसोसिएशन होता है तो सिंपल आप ये बताओ, तो सिंपल आप मुझे ये बताओ, जब आप बेरियम हाइड्रोक्साइड BaOH का होल ट्वाइस का आप करोगे तो क्या मिलेगा आपको, simple Ba plus two plus two O H minus. तो यहाँ पे कितने मिल गए, नंबर ऑफ आयंस कितने मिलेंगे, 2 और 1 3। तो यहाँ पे यदि आई की वैल्यू देखोगे तो कितनी आएगी, 3 आएगी। तो डायरेक्ट आंसर क्या हो रहा है, आई इक्वल टू 3, मतलब क्या हो गया, डी ऑप्शन हो गया, देख सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको ये बात क्लियर हो रही होगी। और यहाँ पे सॉल्यूशन में भी लिखा हुआ है अच्छी तरीके से, देखो being a strong electrolyte BaOH twice, BaOH का होल ट्वाइस मतलब barium hydroxide undergo 100% dissociation in a dilute aqueous solution. तो आपको इस तरीके से कर लिया। ये तो बहुत लॉलीपॉप क्वेश्चंस हैं, सिंपल क्या है, फॉर्मूला भी लगाना है, सिंपल हमें डिसोसिएशन करना था और आंसर पा लेना था। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में तो ये होता ना, जितने नंबर ऑफ आयंस डिसोसिएट होंगे, जितने मिलेंगे, वही क्या होता है, वन टॉप फैक्टर होता है। तो आई होप आपको ये बात भी क्लियर हो गई होगी। इसी के साथ बच्चा पार्टी ये होता है चैप्टर यहीं पे समाप्त।
मिलते हैं अपन इसी प्रकार के नेक्स्ट चैप्टर में, लेकिन जब तक आपको क्या करना है, आपको अच्छे से रिवाइज करना है, पढ़ना है, और यदि कहीं भी प्रॉब्लम आती है तो वीडियो को आपको बार-बार देखना है, है ना। तो आई होप आपको मेरी बात क्लियर हो गई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you so much, tata, bye bye.
Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप बहुत ही बढ़िया होंगे। और क्योंकि इस सीरीज में आप लोग हैं, इस वीडियो को आप लोगों ने शुरू किया, इसका मतलब आप लोगों का सपना है डॉक्टर बनने का। आप लोग चाहते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करके आप अपनी प्रैक्टिस को और बढ़िया कर सकें। तो kelvin आप लोगों के लिए लेके आया है टेस्ट सीरीज। बहुत ही सही सुन रहे हैं आप लोग, टेस्ट सीरीज जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप लोग हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं एंड फ्री एक्सेस आप लोग ले सकते हैं। और मॉक टेस्ट यानी कि न्यू पैटर्न पर मॉक टेस्ट मिल रहे हैं यार, ये बहुत अच्छी चीज है, फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जरूर से टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर इससे रिलेटेड आप सभी लोगों को कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप लोग nine six five triple eight five triple eight पर हमें मैसेज कर सकते हैं और हमारी टीम आप लोगों को within seconds, within minutes response देगी और आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगी। लेकिन अगर आप में से कुछ ऐसे बच्चे हैं जो चाहते हैं कि वो भी डॉक्टर बने लेकिन 2022 अटेम्प्ट के लिए, तो मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों के लिए एक बहुत ही खुशखबरी वाली बात कि हम लोग लेकर के आ गए हैं ड्रॉपर बैच, और ड्रॉपर बैच शुरू होने वाला है। एक बैच शुरू हो चुका है और भी कमिंग बैच शुरू होने वाले हैं। इंडिया की बेस्ट फैकल्टीज जो बहुत बड़े-बड़े रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशंस में पढ़ाते हैं, वो लोग आप लोगों को इस बैच में पढ़ाएंगे। बैच की फीस मंथली होने वाली है, तो आप लोग आराम से पे कर सकते हैं और बहुत ही अफोर्डेबल भी होने वाली है। सो, इसी के साथ सिर्फ क्लासेस नहीं, इंटरैक्टिव क्लासेस होंगी। इंटरैक्टिव, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, इंटरैक्टिव। हर जगह पर क्वेश्चनिंग होगी आप लोगों से, हर एक चीज बहुत आसान कर दी गई है आप लोगों के लिए इस पूरे के पूरे बैच में। सो, मैं आप सभी लोगों से उम्मीद करूंगा कि आप लोग मिलेंगे हमें फाइटर बैच में, जो कि हमारा 1 ईयर ड्रॉपर बैच है।